Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर होली के लिए रंग बिरंगा पैजामा बनाना सिखाएंगे छोटे बच्चे के लिए। तो यहाँ पर हमारा सूट का बचा हुआ कपड़ा है, तो कपड़े को एक बार फोल्ड करेंगे, फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसको दोबारा से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सीधी कटिंग करेंगे। और यहाँ पर हम एक इंच पर निशान लगाएंगे इलास्टिक डालने के लिए और यहाँ से लंबाई नापेंगे। तो लंबाई अपने हिसाब से भी रख सकती हैं, जितनी आपके बच्चे की लंबाई हो। तो लंबाई दस इंच रखेंगे और एक इंच का मार्जिन लेंगे। और यहाँ पर मोहरी रखेंगे चार इंच, एक इंच का मार्जिन लेंगे। और आसन की लंबाई पाँच इंच रखेंगे, आधा इंच का मार्जिन लेंगे। तो साढ़े पाँच इंच पर निशान लगा देंगे और यहाँ से यहाँ तक कटिंग करेंगे। और इसकी चौड़ाई छः इंच है, छः इंच से थोड़ी सी ज़्यादा है। अब हम यहाँ पर म्यानी की कटिंग करेंगे। तो कपड़े को तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर मैंने म्यानी की कटिंग करी है, इसकी चौड़ाई चार इंच है और लंबाई साढ़े चार इंच है, ठीक है। और देखिए इसमें मैंने फ्लावर भी बना दिए हैं और यहाँ पर मैंने फैब्रिक कलर लिया है। तो इससे हम क्या करेंगे, कलर कर लेते हैं, क्योंकि ये हम पैजामा होली के लिए बना रहे हैं छोटे बच्चे के लिए। और दोस्तों कुर्ते को किस तरह से बनाया है तो इसकी मैंने अलग से वीडियो बनाई है, तो आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकती हैं। तो आपको वह वीडियो प्रीति टेलर पर मिलेगी, हमारा जो पहला चैनल है उस पर मैंने अपलोड करी है कि छोटे बच्चे का कुर्ता किस तरह से बनाते हैं, बहुत ही अच्छे से समझाया है, तो आप चाहें उस वीडियो को भी देख सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने एक फ्लावर बना दिया, फिर हम यहाँ पर एक छोड़कर दूसरे फ्लावर को भी इस तरह से कलर कर लेते हैं, ठीक है। आप चाहे तो अलग-अलग कलर का भी इसमें रंग भर सकती हैं, हमने यहाँ पर दो ही कलर लगाए हैं। और कलर करने के बाद हम इसको अच्छे से सुखा भी लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने इसको अच्छे से सुखा भी लिया है, अच्छे से सूख गया है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर इसको सिलना सिखाएंगे। तो नीचे की तरफ जो मैंने मार्जिन लिया था तो उतना हमें फोल्ड करना है और फोल्ड करके हम यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है, देखिए आप लोग देख सकते हैं, इसको सीधा रखेंगे। और यहाँ पर मैंने म्यानी को लिया है, तो म्यानी को इस तरह से रखेंगे और यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा देंगे। इसमें हमें एक दाब सिलाई लगा देनी है। दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो यहाँ पर मैंने दूसरे पौंचे में भी नीचे से सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर दोनों पल्ले को बराबर रखेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। इसमें हमें दाब सिलाई भी लगा देनी है।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने एक म्यानी को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर दूसरी म्यानी सिलेंगे। तो पल्ले को सीधा रखेंगे और इसके ऊपर म्यानी को रखेंगे और रखने के बाद हमें सिलाई लगा देनी है। इसमें हमें दाब सिलाई लगा देनी है। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस पल्ले को बराबर करेंगे और यहाँ पर भी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने दोनों म्यानी को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर इसकी फिटिंग करेंगे। तो एक इंच का जो मार्जिन लिया है उतना छोड़ के यहाँ पर हमें सिलाई लगानी है। एक पौंचे से दूसरे पौंचे तक हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। यहाँ पर हमें कट लगा देना है। फिर हम यहाँ पर पैजामे को सीधा करेंगे और इसमें इलास्टिक सिलेंगे। तो यहाँ पर मैंने पतली वाली इलास्टिक को लिया है। तो इसकी चौड़ाई नाप लेते हैं। तो चौड़ाई हमारी आ रही है साढ़े बारह इंच। तो इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके हमें सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर पैजामे को लेंगे और इसके ऊपर इलास्टिक को रखेंगे और जो हमने एक इंच का मार्जिन लिया है उतना हमें फोल्ड करना है और फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो इसी तरीके से हमें इलास्टिक को सिल लेना है। जितने आपके बच्चे की कमर हो उससे आपको दो या तीन इंच कम करके ही इलास्टिक को लेना है, ठीक है। यहाँ पर डबल सिलाई लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर धागे को निकाल कर अच्छे से कटिंग कर देंगे और इलास्टिक को हमें बराबर करके इस तरह से रख लेना है। तो देखा हमने कितने आसानी से पैजामा भी बना दिया है और ये पैजामा हमने तीन से एक साल के बच्चे के लिए बनाया है। और इसी के साथ में मैंने देखिए रंग बिरंगा कुर्ता भी बनाया है। देखिए कितना सुंदर सा हमारा कुर्ता भी बना है। तो इसको मैंने किस तरह से बनाया है तो इसकी मैंने अलग से वीडियो बनाई है। तो आपको ये पैजामे वाली वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू.